आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी में पेट का कड़क होना। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को कई तरह की दर्द और एहसासों को सहना पड़ता है, जिसमें से एक पेट पर टाइट महसूस होना यानी कि स्टमक टाइटनिंग होना भी है। गर्भाशय बढ़ने के कारण प्रेगनेंसी की पहली तिमाही में ही पेट टाइट होना महसूस हो जाता है। थोड़ी थोड़ी देर में पेट में टाइट महसूस हो सकता है, जो कि कुछ मिनटों के अंदर ही ठीक भी हो जाता है। आमतौर पर वजन बढ़ने और प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही में संकुचन से इसका संबंध हो सकता है। तो आइए जानते हैं कि गर्भावस्था में स्टमक टाइटनिंग क्यों होती है, किस स्थिति में इसे लेकर डॉक्टर से बात करना ज़रूरी हो जाता है। गर्भावस्था की हर तिमाही में पेट में टाइट महसूस होने का अलग अलग कारण हो सकता है। पहला कारण हो सकता है गैस या फिर कब्ज के कारण। प्रेगनेंसी में कब्ज और गैस होना आम बात है। इसकी वजह से पेट में ऐंठन और दर्द पैदा हो सकता है। दूसरा कारण हो सकता है मिसकैरेज। कुछ मामलों में पेट में टाइट महसूस होना मिसकैरेज का संकेत हो सकता है। हालांकि अगर स्टमक टाइटनिंग के साथ ऐंठन और वेजाइनल ब्लीडिंग, कमर के निचले हिस्से में दर्द और टिश्यू डिस्चार्ज हो तो मिसकैरेज का साफ संकेत हो सकता है। अब बात कर लेते हैं प्रेगनेंसी के दूसरी तिमाही में स्टमक टाइटनिंग का क्या कारण हो सकता है। गर्भाशय के बढ़ने के कारण पेट की मांसपेशियों और लिगामेंट खींचने लगती हैं, जिससे पेट में ऐंठन के साथ चुभने वाला दर्द भी होता है। कभी-कभी पेट के निचले हिस्से या ग्रोइन हिस्से में एक या दोनों तरफ अचानक से चुभने वाला दर्द हो सकता है। ये दर्द पोजीशन बदलने जैसे कि खड़े होने, बैठने या फिर झुकने पर पेट के टाइट होना महसूस हो सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान आपको तिमाही के अंत में संकुचन पैदा हो सकता है, जिसमें पेट में टाइट और असहज महसूस होने लगता है। हालांकि ये संकुचन सिर्फ 30 से 60 सेकेंड तक रहता है और लेबर पेन वाला दर्द नहीं होता। अब बात कर लेते हैं प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में। इस समय स्टमक टाइटनिंग प्रसव पीड़ा का संकेत हो सकती है। यदि प्रसव पीड़ा होने वाला है तो संकुचन और टाइटनिंग जल्दी-जल्दी और तेज महसूस होने लगती है। अब बात कर लेते हैं अन्य कारण के बारे में। जब गर्भ में शिशु लात मारता है तो पेट में गुदगुदी सी महसूस होती है। इस समय पेट में थोड़ा टाइट भी महसूस हो सकता है। कई बार ज़्यादा खाने की वजह से भी पेट में टाइट और अकड़न महसूस हो सकती है। ज़्यादा खाने और गर्भाशय में शिशु होने की वजह से पेट में जगह कम पड़ सकती है। अगर आपको बहुत ज़्यादा और लंबे समय तक टाइट महसूस हो रहा है या आपको कोई हाई रिस्क प्रेगनेंसी है तो डॉक्टर को इसके बारे में ज़रूर बताएं। यदि एक घंटे में चार बार से ज़्यादा बार टाइट महसूस हो, पेट में टाइट महसूस होने के साथ साथ सांस लेने में दिक्कत हो और टाइटनिंग के साथ तेज दर्द महसूस हो तो डॉक्टर से तुरंत दिखाएं। प्रेगनेंसी में छोटी सी लापरवाही भी माँ के लिए और बच्चे के लिए खतरनाक साबित हो सकती है, इसलिए ऐसी कोई भी गलती ना करें।